तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं indusind bank की तरफ से आने वाला एक best zero balance account. वो अकाउंट आपको कैसा देखने को मिल जाता है, जीरो बैलेंस अकाउंट पर क्या क्या आपको चार्जेस देखने को मिल जाते हैं indusind bank की तरफ से, एंड क्या क्या बेनिफिट्स एंड क्या क्या फीचर्स इस अकाउंट पर देखने को मिलेंगे, ये अकाउंट आपको कैसा देखने को मिलता है, ओपन करना चाहिए फिर नहीं करना चाहिए, तो सभी डाउट्स एंड आपके साथ में सभी डिटेल्स शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो में। सो वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी because Kotak eight one one zero balance account बंद होने के बाद आप कोई best zero balance account देख रहे हैं तो इस वीडियो में आपका सॉल्यूशन प्रोवाइड करा दूंगा कि ये बैंक अकाउंट आपके लिए कैसा हो सकता है जीरो बैलेंस अकाउंट के तौर पर। सो वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी, इस वीडियो को लाइक कर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। So without wasting any more time let's get started. So guys IndusInd bank की तरफ से आपको जो सबसे बेस्ट अकाउंट जीरो बैलेंस के तौर पर देखने को मिलता है जो कि इंडस डीजी स्टार अकाउंट आपको देखने को मिल जाता है। ये अकाउंट आपके लिए बेस्ट होगा। इस अकाउंट की ओपनिंग लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी, उधर से जाकर आप ओपन कर सकते हैं। बट ओपन करने से पहले ये आपके लिए बहुत ही जानना जरूरी है कि इस अकाउंट को ओपन करना चाहिए फिर नहीं करना चाहिए, ये अकाउंट के फीचर्स या फिर डिटेल्स आपको क्या कुछ देखने को मिल जाती है। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं ये अकाउंट आपको जीरो बैलेंस अकाउंट देखने को मिलता है फिर नहीं देखने को मिलता, तो 100% ये जीरो बैलेंस अकाउंट आपको देखने को मिल जाता है, कोई भी आपको दिक्कत देखने को नहीं मिलती। अब हम डिटेल की बात कर लेते हैं कि क्या क्या आपको Eligibility क्राइटेरिया देखने को मिल जाता है, डेबिट कार्ड और साथ में चेकबुक पासबुक भी देखने को मिलती है, फिर देखने को नहीं मिलती। तो सबसे पहले तो Eligibility क्राइटेरिया की बात करें तो इधर पर आपकी एज 18 प्लस होनी चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए और ये सब ओरिजिनल कंडीशन में आपके पास होना चाहिए। पैन कार्ड आपका ओरिजिनल कंडीशन में होना चाहिए because आपकी जो वीडियो केवाईसी होगी वो आपको उधर पर फिजिकल पैन कार्ड ही आपको अपना दिखाना पड़ेगा और आपकी सेल्फी ली जाएगी जिससे आपकी फुल केवाईसी हो पाएगी। तो आपके पास में फिजिकल कंडीशन में पैन कार्ड भी होना चाहिए। एंड इसके साथ साथ हम गाइस बात कर लेते हैं, अगर आप इस अकाउंट को ओपन करते हैं तो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ की आपको इनिशियली फंडिंग करनी पड़ेगी। अब इनिशियली फंडिंग का मतलब क्या होता है काफ़ी भाई जानते भी होंगे। जैसे ही आप इस अकाउंट को ओपन करते हैं, ओपन जैसे ही आपका हो जाता है एंड इसके बाद ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ आप अपने अकाउंट पर ऐड करना पड़ेगा। अब ऐसा नहीं है कि आप ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ ऐड करते हैं तो आपको वो मेंटेनेंस बैलेंस वाला अकाउंट देखने को मिलेगा, आपको सिर्फ फर्स्ट टाइम ही ऐड करना पड़ेगा। एंड इसके बाद जैसे ही आपका अकाउंट ओपन हो जाता है फिर तुरंत ही आप उस अमाउंट को निकाल सकते हैं, कोई भी आपको दिक्कत देखने को नहीं मिलती है। तो बेस्ट आपको ये जीरो बैलेंस अकाउंट देखने को मिलेगा, कोई भी दिक्कत नहीं है, फुल्ली जीरो बैलेंस अकाउंट आपको देखने को मिलने वाला है। एंड इसके साथ साथ गाइस हम रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करें, because indusind bank की तरफ से आपको काफ़ी अच्छे रेट ऑफ इंटरेस्ट देखने को मिल जाते हैं बैंक अकाउंट्स पर। तो अगर आपका amount up to one lakh rupees है तो इस पर आपको 3.5% का रेट ऑफ इंटरेस्ट इस बैंक अकाउंट पर देखने को मिलेगा। बट अगर आपका अमाउंट अबव 1 लाख मतलब 1 लाख से ऊपर का अमाउंट है आपके अकाउंट पर, तो इधर पर आपको 5% का रेट ऑफ इंटरेस्ट देखने को मिलने वाला है, जो कि काफी ज्यादा बेस्ट आपको इंटरेस्ट रेट मेरे हिसाब से देखने को मिल जाता है। अगर आपका अमाउंट 5 लाख से ऊपर और 10 लाख तक का अमाउंट है तो इधर पर आपको 6% का रेट ऑफ इंटरेस्ट देखने को मिलने वाला है, जो कि मेरे हिसाब से काफी ज्यादा बेस्ट देखने को मिलेगा। एंड इसके साथ साथ गाइस अगर आपका 10 लाख से ऊपर का अमाउंट है तो 6.75% का रेट ऑफ इंटरेस्ट इस बैंक अकाउंट पर देखने को मिलने वाला है। तो अलग अलग कंडीशन में आपको अलग अलग टाइप का इंटरेस्ट रेट इस बैंक पर देखने को मिलेगा। तो मैंने जैसे कि आपको बताया इतने इतने अमाउंट्स पर आपको इतना इंटरेस्ट रेट देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल अगर हम देखते हैं तो इंटरेस्ट रेट काफ़ी ज़्यादा बेस्ट इस अकाउंट पर देखने को मिल जाता है।
एंड इसके साथ साथ गाइस इस अकाउंट पर आपको डेबिट कार्ड भी देखने को मिलेगा, साथ में चेकबुक भी देखने को मिलेगी, साथ में पासबुक देखने को मिलेगी। चेकबुक और साथ में पासबुक आपको फ्री देखने को मिलेगी। फर्स्ट टाइम डेबिट कार्ड भी फ्री देखने को मिलेगा। जो एनुअल चार्ज आपको डेबिट कार्ड का देखने को मिलेगा वो 249 प्लस जीएसटी आपको 18% देखने को मिलने वाली है। और जो डेबिट कार्ड से अगर आप ट्रांजैक्शन करते हैं एटीएम मशीन पर, किसी भी एटीएम मशीन पर जाकर, तो अनलिमिटेड आपको ट्रांजैक्शन इस पर फ्री देखने को मिल जाते हैं। तो ये डेबिट कार्ड काफ़ी अच्छा आपको indusind bank की तरफ से देखने को मिल जाता है। एंड इसके साथ साथ गाइस हम बात करते हैं एसएमएस चार्ज, बिकॉज काफ़ी बैंक अकाउंट्स पर आपको एसएमएस चार्ज भी देखने को मिल जाते हैं। तो इस अकाउंट पर मैंने चेक किया, काफ़ी ज़्यादा गूगल पर इनके ऑफिशियली साइट पर चेक किया, बट एसएमएस चार्ज किसी भी टाइप का मेंशन नहीं है। तो इस टाइप से आप एसएमएस चार्ज भी इस अकाउंट पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। फ्री ऑफ कॉस्ट आपको ये सर्विस एसएमएस की देखने को मिलने वाली है इस अकाउंट के अंदर। एंड गाइस अब बात आती है मनी ट्रांसफर चार्जेस के बारे में। अगर आप यूपीआई के थ्रू मनी को ट्रांसफर करते हैं तो किसी भी टाइप का इस अकाउंट पर आपको चार्जेस देखने को नहीं मिलता। तो ये सर्विसेज आपको सभी बैंक अकाउंट जैसे इस अकाउंट पर भी फ्री ऑफ कॉस्ट देखने को मिलती है। एंड इसके साथ साथ ओपनिंग प्रोसेस आपको इस अकाउंट का क्या देखने को मिल जाता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको देखने को मिल जाएगी, जिस पर आप ओपन कर सकते हैं। डायरेक्टली लिंक पर जाइए और ओपन का आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। उधर से आप बेसिक सी डिटेल अपनी फिलअप कर कर वीडियो कॉल के जरिए अपनी फुल केवाईसी कर कर इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। एंड आपके पास में फिजिकल पैन कार्ड होना चाहिए, ये चीज़ें मैंने आपको बताई दी। एंड इसके साथ साथ इसको आप डिजिटली ओपन कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया। एंड इसके साथ साथ गाइस हम बात करते हैं, ये अकाउंट आपको प्राइवेट सेक्टर का बैंक अकाउंट देखने को मिल जाता है या फिर आपको एक गवर्नमेंट बैंक देखने को मिल जाता है। तो ये प्राइवेट बैंक ही आपको देखने को मिल जाता है और आरबीआई से रजिस्टर्ड आपको देखने को मिल जाता है। फाइव लाख रुपीज़ तक की आरबीआई गारंटी लेती है इस बैंक अकाउंट पर। अगर किसी भी टाइप की दिक्कत आ जाती है आपके बैंक पर तो आपको फाइव लाख रुपीस रिटर्न किए जाएंगे आरबीआई की तरफ से, जो कि रजिस्टर्ड आपको देखने को मिल जाता है। बट ये काफ़ी ज़्यादा ओल्ड अकाउंट आपको प्राइवेट सेक्टर का देखने को मिल जाता है, तो किसी भी टाइप की ऐसी परेशानी आपको देखने को नहीं आएगी, बिकॉज ये ट्रस्टेड बैंक अकाउंट आपको देखने को मिलेगा। ट्रस्टेड बैंक आपको ये देखने को मिल जाता है indusind bank. और साथ में इसके साथ साथ क्रेडिट कार्ड्स के ऑफर, लोन्स के ऑफर्स भी आपको इस अकाउंट पर काफ़ी ज़्यादा भर भर कर देखने को मिलेंगे। क्रेडिट कार्ड तो अगर आपका ट्रांजैक्शन अच्छा होता है तो आपको प्री अप्रूव्ड ऑफर के तौर पर सिक्स मंथ के अंदर ही देखने को मिल जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर आपका सिबिल स्कोर अच्छा है और ट्रांजैक्शन अच्छे हैं तो आराम से आपको इस पर क्रेडिट कार्ड देखने को मिलने वाला है। एंड ऑफर्स की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा ऑफर्स आपको इसके देखने को मिलते रहते हैं। अमेजॉन, फ्लिपकार्ट पर indusind bank की तरफ से कार्ड ऑफर देखने को मिलते हैं, तो उससे भी आप अपना काफ़ी अच्छा कैशबैक अर्न कर सकते हैं इसके डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड से। इसके साथ साथ गाइस एक परेशानी आपको इस अकाउंट पर यह देखने को मिल जाती है, अगर आप सोचते हैं भाई नॉन होम ब्रांच पर जाकर हम आप किसी भी टाइप का अकाउंट का काम करा लें तो उधर से आपको देखने को नहीं मिलता। किसी भी टाइप का काम अकाउंट पर कराना है तो आपको होम ब्रांच ही विजिट करना पड़ेगा, तभी आपका काम होने वाला है। लाइक फ़ोन नंबर चेंज कराना है या फिर किसी भी टाइप का आपको काम कराना है तो आपको होम ब्रांच पर ही जाना पड़ेगा। किसी भी आप अदर ब्रांच पर जाते हैं तो आपका काम नहीं किया जाएगा। तो ये चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं इस अकाउंट पर। अब गाइस हम बात करते हैं इस अकाउंट को आपको ओपन करना चाहिए फिर आपको नहीं करना चाहिए। तो काफ़ी ज़्यादा बेस्ट जीरो बैलेंस अकाउंट देखने को मिल जाता है। अगर आप ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ की फंडिंग कर सकते हैं, इनिशियली फंडिंग कर सकते हैं और साथ में उसको आप निकाल लें, कोई भी दिक्कत नहीं है। ये अकाउंट काफ़ी ज़्यादा बेस्ट आपको देखने को मिल जाता है because एक फुल्ली जीरो बैलेंस अकाउंट देखने को मिल जाता है। और अच्छी बात ये लगती है कि इस अकाउंट पर आपको क्रेडिट कार्ड्स वगैरह और ऑफर्स वगैरह, लोन्स वगैरह के काफ़ी ज़्यादा ईजिली आपको देखने को मिल जाते हैं। तो मेरे हिसाब से इस अकाउंट को ओपन कर लेना चाहिए because काफ़ी ज़्यादा बेस्ट अकाउंट आपको ये देखने को मिल जाता है एंड रेट ऑफ इंटरेस्ट भी आपको काफ़ी ज़्यादा बेस्ट देखने को मिलता है। सो गाइज आज की इस वीडियो में कुछ इतनी इन्फॉर्मेशन आपके साथ में शेयर करनी थी। सो गाइज वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर कर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना बिकॉज ऐसी बैंकिंग रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपके लिए लाता रहता हूँ। Thanks for watching guys.